मैंने शायद ही कोई इंडियन मूवी देखी होगी जिसमें इतने बोल्ड और टैबू टॉपिक को उठा के मेन स्ट्रीम मूवी बनी हो। उसके लिए हैट्स ऑफ फिल्म के मेकर्स को। तो OMG के तरह विवाद एंड कंट्रोवर्सीज में से घिर के फाइनली OMG 2 थिएटर्स में आ ही गई। तो इस मूवी की स्टोरी अगर बिना कुछ स्पॉइल किए आपको बताऊं तो ये बात करती है S*x Education के बारे में, जो कि हमारे सोसाइटी में एक शर्मनाक माना जाता है। कैसे गलत इन्फॉर्मेशन के बिना पर बिना किसी एजुकेशन के कोई भी गलत रास्ते पे कैसे चला जाता है। और टीनेज यूथ इस मूवी से ज्यादा रिलेट करेंगे, बट मूवी का सर्टिफिकेशन ए रेटेड है तो शायद नहीं भी। देखो, इस मूवी की सबसे खूबसूरत चीज है Pankaj Tripathi की नेचुरल और स्माइल करते हुए एक्टिंग। हालांकि इस मूवी में Akshay kumar सिर्फ बीच-बीच में आते हैं Pankaj Tripathi को मार्गदर्शन देने के लिए, लेकिन उतने ही परफॉर्मेंस में Akshay kumar दिल भी ले जाते हैं। और ये out and out Pankaj Tripathi की मूवी है, उनको देखने में अपने आप में एक आनंद आता है। और special shout out Yami Gautam का, जो कि Pankaj Tripathi के कैरेक्टर के अगेंस्ट है इसमें। एंड ओवरऑल ये मूवी एक्चुअली में एक एजुकेशनल कॉमेडी मूवी है जो बिना किसी के सेंटिमेंट्स को हर्ट करके अपनी छाप छोड़ती है।